Hello guys, pH balance, pH balance, pH balance, हर जगह पे एक ही बात होता रहता है, ph balance. क्या आपको पता है ph balance क्या है? नहीं पता है ना? तो वीडियो पे बने रहिए, बिना स्किप किए हुए एंड तक देखिए। आज कुछ ऐसा पता चलेगा जिससे आपके स्किन के रूटीन को आप और भी बेहतर बना सकते हैं। आज कुछ नया जानेंगे, नया सीखेंगे और चलिए शुरू करते हैं। Hello guys, welcome back to my channel. मैं शांति और आप देख रहे हो Glammer sayanti। आज हम बात करेंगे ph balance के बारे में। ये ph balance है क्या भाई? ph balance हम जो भी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, चाहे वो खाने पे हो, चाहे वो फेस पे हो, चाहे वो बॉडी पे हो, हेयर पे हो, चाहे जो भी हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वो कितना acidic है वो हमें पता चलता है ph balance से। नॉर्मली जो न्यूट्रल ph balance होता है वो होता है सेवन, और जो नॉर्मली वैल्यू होता है ph balance का वो होता है फोर पॉइंट सेवन से लेकर सेवन तक। ऊपर पे लिखा हुआ है, आप देख लेना, फोर पॉइंट सेवन से लेकर सेवन। ये जो वैल्यू है, अगर आप जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो उसमें ये वैल्यू है तो आप बिल्कुल सेफ हो, ठीक है। अगर फोर पॉइंट सेवन से लेकर कम होता है तो वो थोड़ा सा रिस्की होता है, और अगर सेवन से ज़्यादा होता है तो भी रिस्की होता है, ठीक है। यानी कि उसमें acidic की मात्रा ज़्यादा होता है। अगर ph balance seven से नीचे होता है तो वो होता है एसिडिटी, और ph balance अगर सेवन से ऊपर होता है तो वो ज़्यादा होता है, वो होता है बेसिसिटी। अब एसिडिटी और बेसिसिटी ये दोनों में बहुत फ़र्क है, ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन जो फ़र्क है, अगर आपको जानना है कि what is acidity and what is basicity, so please आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आपको समझा दूंगी अलग वीडियो लेकर। ओके, अब जानते हैं कि ये जो ph balance है वो हम चेक कैसे करें घर बैठे। आपको लेना है एक लिटमस पेपर। आपके सामने एक इमेज आ रहा है, वो इमेज पे जैसे जैसे दिखा रहा है, एक छोटा सा लंबा पेपर होता है, उसमें आपको वो प्रोडक्ट लगाना होता है एंड वो अपना कलर चेंज करता है। अगर वो अपना कलर चेंज करके सेवन फोर पॉइंट सेवन से लेकर सेवन तक वो कलर आपको दिख जाता है तो यानी कि वो बिल्कुल सेफ है। लेकिन वो रेड हो जाता है, ऑरेंज हो जाता है, ब्लू हो जाता है, so it's not safe for your skin, not safe for your hair, not safe for your body. Okay, अब बात करते हैं कि ये दोनों इमेज हम दिया पर दिया हुआ है, इस इमेज पर आप देख पाओगे, एक साइड पे आपको दिख जाएगा कि कौन सा आ, खाने में कौन सा चीज़ में आपको कितना ph balance होता है, और दूसरे इमेज पे आपको दिख जाएगा कि कौन सा कलर कितना ph balance indicate करता है।
और आप आपको दिख जाएगा कि दोनों मिला के कौन सा कलर कितना pH balance indicate करने के साथ साथ कितना कौन से कौन से चीज़ पे कितना कितना इन pH balance होता है एंड उसका कलर क्या होता है। Okay, so guys, I hope आप ये जान गए हो कि pH balance कैसे चेक करता है। और आप अभी जाओ और pH balance check करो कि जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो वो कितना acidic है या फिर ऑर्गेनिक। अगर वो acidic है तो आपको दिख जाएगा और ये हार्मफुल है आपके स्किन के लिए। So please, I hope you like the video, just go for it. और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कितने लोगों ने ये लिटमस पेपर से अपना प्रोडक्ट के एसिडिटी चेक किया, यानी कि pH balance check किया है, ठीक है। तो ऐसे ही नए वीडियोस अगर आपको पसंद है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, मैं आपको ऐसे ही नए वीडियोस और लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए, नए नए इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगी ताकि आप लोगों की थोड़ा मदद मिल जाए। So please like and subscribe the video and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।